घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी गजब की चाय बनाना सिखाएंगे जिसके इस्तेमाल से आप अपने मोटापे को कम कर सकते हैं। जो पेट के ऊपर, कमर के ऊपर एक्स्ट्रा फैट यानी चर्बी जमा हो गई है, उसको भी बहुत आसानी से आप पिघला कर बाहर निकाल सकते हैं। दोस्तों, मोटापा यानी ओबेसिटी, इसको कम करना इतना आसान नहीं है, ये आप जानते हैं। या जो लोग मोटे हो चुके हैं, चर्बी बढ़ चुकी है, इस बात को वो बहुत अच्छी तरह से समझ सकते हैं। अगर आपने ये फैसला कर लिया है कि आपको वजन कम करना ही है, तो सबसे पहले आपको अपनी जीवन शैली पर ध्यान देना होगा। वजन कम करने के लिए जो सब सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है पौष्टिक खान-पान, नियमित रूप से व्यायाम और योगा। इस वीडियो में हम आपको मोटापा कम करने का एक बहुत ही गजब का नुस्खा बताएंगे जो बहुत सस्ता है और असरदार की बात हम करें तो ये बहुत ही असरदार और बहुत ही इफेक्टिव नुस्खा है। बहुत से लोग ये सोचते होंगे कि कम खाना खाएंगे तो मोटापा और पेट की चर्बी बढ़ने से उसको रोक पाएंगे, कम कर लेंगे उसको, पर सच ये नहीं है। सच ये है कि यो जो भी हम खाना खाते हैं वो पौष्टिक होना चाहिए और सही तरीके से खाना चाहिए, ये जरूरी है। खाने का ठीक से ना पचना वजन बढ़ने का सबसे बड़ा और मुख्य कारण यही है। पाचन क्रिया जब ठीक ना हो तो मोटापा जैसी बड़ी समस्याएं हमारे शरीर में पैदा होने लगती हैं और चर्बी बहुत तेजी से बढ़ने लगती है। आज हम आपको ऐसी ही एक चाय बनाना सिखाएंगे जो आपके इस बड़ी से बड़ी समस्या को बिल्कुल ख़त्म कर देगी और आपका शरीर बिल्कुल स्लिम, फिट और एकदम तंदुरुस्त हो जाएगा। दोस्तों, ये नुस्खा स्पेशली उन लोगों के लिए है जो टाइम नहीं निकाल पाते हैं जिम जाने का या वर्कआउट करने का। ऑफिस में जाना और फिर वहाँ से लेट तक घर आना, उनको इतना वक्त ही नहीं मिलता कि वो एक्सरसाइज कब करें। ये उन लोगों के लिए भी बेहतरीन, बहुत ही अच्छा नुस्खा है। चाय हर रोज इंसान पीते हैं, सभी पीते हैं, तो ये उन्हीं में से एक ऐसी चाय है, मेडिसिनल चाय। यदि आप इसको दिन में तीन बार पियेंगे तो यकीन मानिए कि आपको कुछ नहीं करने की ज़रूरत है और आपका वजन बिल्कुल बहुत ही कम समय में कम हो जाएगा और पेट की चर्बी भी गायब हो जाएगी। इसके लिए हमें सिर्फ दो ही आइटम चाहिए, एक तो दालचीनी का पाउडर और हमें चाहिए शहद। ठीक है, आधा चम्मच शहद और आधा चम्मच दालचीनी का पाउडर और थोड़ा सा चाहिए हमें पानी। अब देखते हैं दोस्तों इसको बनाने की विधि। हमने एक पैन में बनाकर रखा है नुस्खा, लेकिन मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दूं ताकि आप इसको अच्छे से बना सकें। दोस्तों आप इसके लिए कम से कम 250 ग्राम पानी लें और उसको उबाल लें। उबलने के बाद इसमें आधा चम्मच दालचीनी डाल दें और इसे ढक दें और 15 मिनट तक इसको आग पर रखें और उबलने दें। ठीक है, इस प्रोसेस के बाद आप 10 मिनट इसको फिर ऐसे ही रखा हुआ छोड़ दें और जब यह मिश्रण ठंडा हो जाए तो इसमें शहद मिक्स कर दें। ठंडा उतना भी ना हो जो बिल्कुल बिल्कुल ठंडा हो जाए, लेकिन हल्का गुनगुना सा रहते हुए उसमें आप शहद डाल दें। ठीक है, शहद मिक्स करने के बाद आपको आपकी दालचीनी की चाय तैयार है। यही वो स्पेशल और यही वो मेडिसिनल चाय है जो आपके वजन को बहुत तेज़ी से कम कर देगी। इसमें आधा चम्मच शहद मिक्स करना है। अब मैं दिखाता हूँ वो नुस्खा जो हमने बना कर रखा है वो किस तरह का दिखता है। ये आप देख रहे हैं कि एक ये पैन, इसमें मैंने पानी गर्म किया पहले और इसमें फिर दालचीनी का पाउडर आधा चम्मच डाला और आधा चम्मच डालने के बाद अब हम इसमें इसको छान लेंगे एक दूसरे कप में। ठीक है, और उसके बाद हम इसको इसमें शहद ऐड करेंगे। ये इस तरह का दिखता है पैन, आप देख रहे होंगे इसमें दालचीनी है। अब हम इसको इसमें कप में छान लेते हैं। ठीक है, ये हो गया। अब इसमें आप देखेंगे कि नीचे पैन के अंदर, इस बर्तन के अंदर ये दालचीनी का पाउडर नीचे डिपॉजिट हो गया, इसको हटा दें। ठीक है, इसको और छन्नी को साइड करें। अब ये हमारे पास एक कप में ये चाय है। अब इसमें हम ऐड करेंगे, ये मैंने चेक कर लिया है, हल्का सा गुनगुना है जिसे हम बहुत आसानी से पी सकते हैं। ठीक है, अब इसमें हम ऐड करेंगे आधा चम्मच शहद। शहद आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, डाबर का, हमदर्द का और पतंजलि स्टोर से भी आप ले सकते हैं, जो भी आपके घर में चल रहा हो, पसंद हो। और ये शहद हो गया। दालचीनी अब मसाले में इस्तेमाल की जाती है, मसाले को खाने को बहुत टेस्टी बनाने के लिए इसमें मसाले में इसका उपयोग होता है। तो आपके घर में दोनों चीज़ें मौजूद होंगी। ठीक है, अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच शहद।
ये हो गया शहद, ठीक है। अब इसको मिक्स कर लें। ये हमने 250 ग्राम पानी लिया था और उबलने के दौरान कम होकर ये इतना रह गया है, ठीक है। ये 100 ग्राम के करीब पानी है, 100-150 ग्राम बस इतना इतना हो जितना आप आसानी से पी सकें। ये चाय आपकी तैयार है दोस्तों, और ये चाय किस तरह से लेनी है वो भी हम आपको बता देते हैं। दोस्तों, इसके साथ जब ये चाय आपकी बनकर तैयार है, इसके बाद आप इसको कैसे लें। इसके साथ अब आप भी जब भी पानी पिएं, एक तो ये ध्यान रखें कि ये खाना खाने के साथ में कोई भी पानी नहीं पीना है आपने, ठीक है। यदि आपको पानी पीना है तो आधा घंटे बाद या आधा घंटे पहले। अब चाय का सेवन हम बताएंगे किस तरह से इसको करना है। दोस्तों, इस चाय को रोजाना तीन बार सेवन करें, सुबह नाश्ते से और खाने से पहले, और रात को खाना खाने के बाद, लेकिन बिस्तर पर लेटने से पहले। समझ गए आप? जब आप सुबह ये चाय बनाएं तो नाश्ता करने से पहले आप इसको पी लें। दोपहर में जब आप खाना खाएं तो खाना खाने से करीब आधा घंटा पहले इसको ले लें, और रात में खाना खाने के बाद लेना है आपको ये, लेकिन बिस्तर पर लेटने से पहले पहले, ठीक है। खाना खा लें, उसके बाद आप बैठे रहें, टीवी देखें या बाहर टहलने के लिए निकलें, और उसके आधा घंटे बाद आप इस चाय को ले लें। बस ये इसका रूटीन रखना है दोस्तों। इसके साथ जब आप पानी कभी पिएं बाद में, इसको ये हो गया और इसके बाद आपने खाना भी खा लिया, यदि आपको पानी पीने की प्यास लगी है तो याद रखिए कि जब तक आप ये नुस्खा लें तब उसमें आपको ठंडा पानी नहीं पीना, एटलीस्ट वो पानी ना पिए जो फ्रिज में रखा हुआ है। आप नॉर्मल टेम्परेचर का पानी पिएं या हल्का गुनगुना गुनगुना पानी पिएं तो बहुत ही गजब के रिजल्ट आपको देखने के लिए मिलेंगे और बहुत तेजी से। खाना खाने के साथ में पानी ना पिएं। खाने के अंत में एक कप आप गर्म पानी जैसा, गर्म पा, गर्म पानी चाय के जैसा पानी पी पी सकते हैं। इसमें आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। इसमें आप ग्रीन टी का इस्तेमाल कर सकते हैं और ध्यान रखें कि इसमें चीनी ना डालें। कोशिश करें कि बिना चीनी की चाय ही पिएं। चीनी मोटापा कम करने में सबसे बड़ी बाधक चीज है। दोस्तों, एक तरफ आप चीनी की चीज़ें खाते रहें, चीनी खाते रहें, मैदा की चीज़ें खाते रहें बनी हुई, तो यकीन मानिए आप कोई भी नुस्खा, कोई भी दवा लें तो आपका वजन कोई नहीं कम कर पाएगा। तो इस चीज़ में ध्यान रखें। इसके लिए परहेज, मैदा से बनी हुई चीज़ें ना खाएं और फास्ट फूड उसकी तरफ तो देखें भी नहीं। कोल्ड ड्रिंक छोड़ दें, शराब का सेवन यदि आप आदी हैं उसके तो उसको भी छोड़ दें, धूम्रपान छोड़ दें, तो यकीन मानिए आपकी शेप बहुत ही गजब की और बहुत ही कम समय में आप बिल्कुल वही हो जाएंगे जैसे पहले हुआ करते थे। दोस्तों, ये वजन कम करने का और फैट कम करने का इससे सरल और इससे इफेक्टिव नुस्खा और दूसरा कोई नहीं हो सकता है। इसके इसको इस्तेमाल से आपको कभी भी कोई नुकसान नहीं होगा। दोनों चीज़ें इसमें बिल्कुल नेचुरल हैं, इससे इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप इसे सिर्फ पंद्रह दिन लो और पंद्रह दिन में देखेंगे आपकी बॉडी बिल्कुल स्लिम और फिट हो जाएगी। आपके शरीर में जो मोटापा है, चर्बी है, वो पंद्रह दिन के अंदर अंदर कम हो जाएगी और चर्बी बाहर निकल जाएगी। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपका ये नुस्खा और हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। यदि पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।